Hello friends, welcome back my YouTube channel. Please like, subscribe, share दोस्तों। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ हरे मटर का निमोना। मैंने यहाँ आलू काट के फ्राई कर लिया है और अब मसाला तैयार कर रही हूँ अदरक, लहसुन, हरा मिर्चा और धनिया का। आलू मेरे फ्राई हो चुके हैं। अब तेल में मैंने हींग और जीरा का तड़का दे दिया है। अब मैं इसमें पीसी हुई हरी मटर मटर को दरदरा हल्का सा आपको पीस लेना है, बढ़िया सा, बहुत हलवा जैसा नहीं। अब मैं इसे यहाँ पे मटर को फ्राई करूँगी। इसे तब तक हम लोगों को भुनना है जब तक ये सुनहरा लाल ना हो जाए, तेल पूरी तरह से सोख ना ले और कढ़ाई में हल्की सी तेल छोड़ ना दे। इसे कंटिन्यू लगातार आपको चलाना है ताकि ये कढ़ाई में चिपके ना। और उसके बाद इसे फ्राई करके आप लोगों को निकाल लेना है। निकालने के बाद फिर इसमें कढ़ाई में आप लोग तेल डालिए और जो मसाला हम लोगों ने धनिया पत्ता के साथ पीस के तैयार किया है उसे हम लोग यहाँ पे डाल देंगे। मसाले को खूब अच्छे से भूनेंगे। हल्का भुन जाने पे आपको हल्दी डाल देना है, स्वाद अनुसार नमक। उसके बाद आपका मन है तो आप टमाटर डालिए, मुझे टमाटर पसंद रहता है निमोना में, इसलिए मैं इसमें टमाटर डालूंगी। और इस तरीके से मसाले खूब अच्छे से आपको भून लेना है जब तक कि मसाले में से तेल छोड़ ना दें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करिएगा दोस्तों। और ये उत्तर भारत का आप निमोना खाइए, बहुत ही टेस्टी मज़ेदार होता है, जिसे गर्मा गर्म चावल के साथ खाया जाता है। बहुत लोग नए चावल के साथ खाते हैं। तो मेरा यहाँ निमोना आधा बन चला है। बस अब मैं इसमें टमाटर डाल रही हूँ, फिर नमक डालूंगी, खूब अच्छे से भूनूंगी। फिर पीसी हुई जो हम लोगों ने मटर का फ्राई किया हुआ था उसको इसमें डालेंगे, आलू डालेंगे और उसे खूब अच्छे से भून के खाने भर के लिए जितना आपको लेना है ग्रेवी बना सकते हैं। तो इसमें पानी डाल के आपको बॉईल होने के लिए छोड़ देना है। रोटी के साथ खाना है तो थोड़ा सूखा बनाइए, चावल के साथ थोड़ा खाना है तो थोड़ा ग्रेवी रखिए। और यहाँ निमोना बन के मेरा तैयार हो गया। आप लोग भी अपने घर में बनाइए और टेस्ट करिए और बताइए कैसा बना हुआ है। मुझे आप लोगों के आइडियाज़ की बहुत ज़रूरत है और आप लोगों की ढेर सारे प्यार की ज़रूरत है। लव यू माय फ्रेंड्स. तो मेरा निमोना बन के तैयार हो चला है और आप सब भी घर में बनाइए, खाइए। ठंड बहुत ज़्यादा है इसलिए आप लोग सेफ रहिए, गर्म कपड़े पहन के रहिए और अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। ओके दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप लोग एंजॉय करिए निमोना और खाइए, मज़ा लीजिए और ठंड का भी मज़ा लीजिए और ठंड में ज़्यादा चाय ना पीजिए। ओके बाय दोस्तों, बाय बाय बाय।